नमस्कार मैं हूँ संगीता राय, पुर्वांचल एक्स्प्रस न्यूस की इस विप पोर्टल पे आपका स्वागत है, आईए देखते हैं हमारे समवादाता, राम सकल यादो की ये विशेश रिपोर्ट जनपद आजमगड में अनलाइन अटेंडेंस के बीरोध में बड़ी संख्या में परसदी विद्याले के सिच्छक कुणर शिंगुद्यान में पहुँच कर बीरोध प्रदाशन किये, इसके बाद मुख्यमंदरी को शंबोधित, अपनी मांगों से संबंधित ग्यापंचिला अधिकारी को शौपा, सिच्छकों का कहना है कि सरकार जिस तरह से हम लोगों को अनलाइन अटेंडेंस के लिए बाद दे कर रही है, निस्चित रूप से दुखत है, यही कारण है कि हम लोग अपनी बात को सरकार तक पहुचाना चाहते हैं, प्रदर्सल कर रहे सिच्छकों और कर्मिशारियों के डिजीटल अटेंडेंस लगाने का निर्देश दिया है, जिसके बिरोध में परसदिय स्कूल के सिच्छक लगतार लामबद रहे, जिसके चलते अनलाइन हाजरी का परसेंटिज पहुचने उतम रहा, सरकार ने इसे लागू करने के लिए सभी जीरा बेसिक सिच्छा अधिकारियों को निर्देश दिया, कि सिच्छक अपनी उपस्तिती डिजीटल पद्धती से करेंगे, वहीं इस मामले को लेकर पूरा सिच्छक वर्ग बिरोध कर रहा है, सिच्छकों की सरकार से मांग है कि 30 EL और 15 हाप CL दिया जाए, इसके साथ ही राज क कर्मचारी की तहद सिच्छकों को भी कायसलेश चीकिछा शुविधा दी जाए, अनलाइन अटेंडेंज की पूरी गड़लाइन्स पूरी की जाए, इन चार मांगों को पूरी तरह सरकार पूरा कर दे, हम अनलाइन अटेंडेंज का सपोर्ट करने के लिए तयार हैं, वहीं शरकार हम लोगों को उसी हिसाब से सुरच्छा दे और हमारी जो मांग है उसी पूरी करें हम सभी सिछकों की संबेदनाओं को शरकार को समझना चाहिए सिछकों ने बताया कि अनलाइन अटेंडेंस को लेकर ऐसा नियम बनाया गया है उसमें पूरी बेतन काटा जाएगा और निश्चित रूप से दुखत है ऐसे में हमारी मांग है कि हमारी समस्याओं का समधान किया जाए हम लोग अनलाइन अटेंडेंस के लिए तयार हैं सिछकों ने बताया कि हम डिजीटल अटेंडेंस का बिरोध नहीं कर रहे हैं लेकिन जीस तरह से लागू किया जा रहा है उ ये मागों को लेकर डिजिटल अटेंडेंस के बिरोध करने की बात कही. अगर मांगे नहीं पूरी क्या करेंगे? प्रदेश नेतित के आवान के आज किसनी संख्या रहेंगी आप लोगा हैं अधिकारी आदेश निकाले हाएं कि आन-लाइन हादिरी ली जाएगी और अधा घंटा अगर बिनम्ब हो गया तो बेतर नहीं मिलेगा कभी नहीं मिलेगा यह भी नहीं है कि कभी हम उतका मेटकर लगा दे और कुछ है तो मिल जाएगा बेतर कभी नहीं मिलेगा ऐसा आदेश केवल सिच्छक के ऊपर लागू हुआ है इस सरकार में पहली बार यह सरकार इतना नहीं समझ रहे हैं कि मेरे पास केवल बेतर और कुछ है नहीं जब जब तब तक कर्णचारियों और सिच्छकों का इस सरकार ने धमन भी जा है हमने भी सोचा है कि अब उनके खिलाब हम लोग भी आंदोलन आज जो कि आपन दिया धरना बहुत थंखिप वह प्रसासन धरना होने नहीं दिया लाउड़ स्पीकर मेरा रोक दिया आप सारे लोग उस और आप लोग आजम बढ़के मीडिया प्रभारी हैं आप लोग आजम बढ़के जुड़े हुए हम लोगों से हैं यह मेरी हावास सरकार तक पहुंचनी चाहिए हमारी मांगे हैं मैं तयार हूँ लेकिन मुझे कर्ब्चारियों की बाद सीयल दिया जाए मुझे अगर मेरी तब्यात खराब हो जाती है तो हाप लिया जाए कोई अप्लिकेशन दे दिया तो उसको मानके कि हाँ इनकी कोई के जोड़ती हो गई कोई और वात रफिकार किया जा यह सब शुम्हें नहीं है यह जो मांगे हैं उसके बाद पुरानी पेंशन हमारी हमको मिलने चाहिए हमारी शुक्ता का सवार अगली रंडिती कह रहे हैं अरुदेसक शिच्छा मित्र साड़ेस्थाथ हजार तस हजार पे काम कर रहे हैं बिस्तों साल से क्या यह लोग नहीं समझ रहे हैं उनका पेट खर रहा है कि नहीं बर रहा है यह हमारी मांगा है अरुदेस के बिरोध में मुखमानी मुखमंत्री के नाम दिला धिकारी को पत्रट दिया गया हम लोग आनलाइन उपस्तिती के बिरोधी नहीं है यह भ्रम खैला जा रहा है चाहिवो मीडिया हो या समाज में हम कभी वी इसके बिरोध में नहीं है। आनलाइन अटेंडेंज जरूर देंगे लेकिन हमारी पूरकी बात, हमारी मांगे हैं, उन मांगों को जब तक पूरी नहीं की जाएगी, तब तक हम लोग online attendance नहीं देंगे हमारी मांगे जनुरीन मांगे हैं, उस मांगों पे बिचार नहीं किया जा रहा है और मुझे जबर्दस्ती हमारे उपर तरह तरह के अत्याचार किये जा रहे हैं, अभी तो पीट वेवार हुआ, अब पेट वेवार हो रहा हमारे वेतन की कटोती की जा रही है तो किस तरह से आप लोग आंदोलं की रणनीत हमारे प्रदेश अस्तर से जारी है, हम लोग बाइकाट अनलामे कंदेस कर रहे हैं भी त्यालवार, इसके बाद फिर आज यहां दिया गया है और यह सरकार और प्रशासन अगर इस बात को नहीं समझेगा, तो वंतिस तारी को पूरे प्रदेश के सिक्षक, लखनाओं पहानी देशक के कारियालों को खिरने का काम करेंगे और फिर इसके बाद अगर नहीं मानेंगे, तो और लडाई हमवारी आगे जारी रहेगी, और हम लोग पीछे हटने वाले, नहीं है, पीछे हटने वाले, लोग तंत्र में ताना साही, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, जोगी तेरी ताना साही, नहीं चलेगी, जोगी तेरी और देपांग ऩी पांग अगर आपको हमारी ख़बर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करिए